नमस्कार, मैं हूँ गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। छात्रों के लिए अच्छी खबर, शिक्षकों को दी जाएगी ट्रैफिक की ट्रेनिंग। मध्य प्रदेश के स्कूली और कॉलेज छात्रों के लिए अच्छी खबर है। मध्य प्रदेश में बढ़ते सड़क हादसों को रोकने के लिए अब राज्य सरकार यातायात पुलिस शिक्षकों की मदद लेगी। इसके तहत शिक्षक विद्यार्थियों को यातायात नियमों का पाठ पढ़ाएंगे। इसके लिए बाकायदा शिक्षकों को ट्रैफिक की ट्रेनिंग दी जाएगी। इसके तहत हर स्कूल और कॉलेज से दो शिक्षकों को प्रशिक्षण देंगे। इससे न सिर्फ छात्रों को लाभ मिलेगा बल्कि सड़क हादसों में भी कमी आएगी। उम्मीदवारों के लिए आखिरी मौका, हजारों पदों पर होगी भर्ती। एमपीटीईटी वर्ग एक के उम्मीदवारों के लिए जरूरी खबर है। मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल भोपाल के द्वारा जारी मध्य प्रदेश शासन, स्कूल शिक्षा विभाग और जनजातीय कार्य विभाग के अंतर्गत उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए पात्रता परीक्षा 2023 के लिए आवेदन की प्रक्रिया जारी है और 27 जनवरी लास्ट डेट है। इच्छुक उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर योग्यता अनुसार आवेदन कर सकते हैं। होली से पहले कर्मचारियों को मिलेगी तीन बड़ी सौगात, बढ़ेंगे कई भत्ते। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए खुशखबरी है। बजट सत्र के दौरान कर्मचारियों को एक साथ कई तोहफे मिल सकते हैं। इसमें फिटमेंट फैक्टर, महंगाई भत्ता, हाउस रेंट अलाउंस, 18 महीने का डीए एरियर शामिल है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बजट सत्र के समाप्त होने के बाद केंद्र की मोदी सरकार कर्मचारियों के फिटमेंट फैक्टर पर फैसला ले सकती है। अगर सहमति बनती है तो कर्मचारियों की बेसिक सैलरी 8,000 बढ़ने के बाद 18,000 से 21,000 या 26,000 हो जाएगी। Congress की प्रदेश कमेटी पर शिवराज का तंज। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज Congress के संगठनात्मक ढांचे को निशाने पर लेते हुए कहा कि Congress कहीं मां बेटा तो कहीं बाप बेटे की पार्टी बनकर रह गई है। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने मीडिया से बातचीत में मध्य प्रदेश में कल घोषित हुए Congress के पदाधिकारियों की सूची पर तंज कसते हुए कहा कि वो कार्यकारिणी नहीं सर्कस है। Congress का कार्यकर्ता कोई बचा ही नहीं, सबको पदाधिकारी बना दिया गया है। फटाफट निपटा लें जरूरी काम, फरवरी में 10 दिन बंद रहेंगे बैंक। सभी बैंक यूजर्स के लिए महत्वपूर्ण खबर है। अगर बैंक संबंधित कोई भी काम है तो बिना देर किए फटाफट निपटा लें। जनवरी की तरह फरवरी में भी कुल 10 दिन बैंक बंद रहने वाले हैं। इससे आपके बैंकिंग संबंधित काम प्रभावित हो सकते हैं। हालांकि ऑनलाइन सेवाएं जारी रहेंगी। एमपी विधानसभा चुनाव के लिए दो वचन पत्र लाएगी Congress. Congress वचन पत्र के लिए हुई बैठक के बाद वचन पत्र समिति के अध्यक्ष राजेंद्र सिंह ने संवाददाताओं को बताया कि Congress इस बार दो वचन पत्र तैयार करेगी। एक सामान्य वचन पत्र और एक महिलाओं के लिए विशेषकर प्रियदर्शनी वचन पत्र तैयार करेगी। वचन पत्र के लिए 10 उप समितियां बनाई गई हैं। इन उप समितियों को अलग अलग विभागों और वर्गों की जिम्मेदारी दी गई है। एक महीने के बाद सभी उप समितियों की फिर से बैठक होगी।
कच्चे तेल के भाव में बदलाव, एमपी के इन शहरों में बढ़े पेट्रोल डीजल के दाम। ग्लोबल मार्केट लगातार क्रूड ऑयल के भाव में उतार चढ़ाव हो रहा है। ऐसा कुछ है देश के कई राज्यों का है, जिसमें मध्य प्रदेश भी शामिल है। पिछले सोमवार को डब्ल्यूटीआई में शून्य दशमलव शून्य चार डॉलर का उछाल हुआ। इसके साथ ही इसकी कीमत इक्यासी दशमलव दो आठ डॉलर तक देखी गई। वहीं ब्रेंट क्रूड में पिछले चौबीस घंटों में शून्य दशमलव पांच शून्य फीसदी की गिरावट हुई। व्यवस्थित होगा शहर का यातायात, व्यापारियों के लिए बनाया जाएगा हॉकर जोन। शहर का विकास करने के लिए तेजी से कदम उठाए जा रहे हैं। अतिक्रमण मुक्त सड़कें, व्यवस्थित ट्रैफिक संचालन समेत नागरिकों के लिए विभिन्न सुविधाओं को मुहैया कराया जा रहा है। इसी को देखते हुए अब अतिक्रमण की वजह से आवागमन में हो रही परेशानी को देखते हुए हॉकर जोन और महापौर चौपाटी बनाने का निर्णय लिया गया है। महापौर मुकेश टटवाल ने मेयर इन काउंसिल के सदस्यों के साथ हॉकर जोन कहां बनाया जाए, इस बात का निर्णय लेने के लिए शहर के विभिन्न स्थलों का दौरा किया। बिजली outsource और संविदा के बाद अब नियमित कर्मचारी भी हड़ताल पर उतरे। बिजली संविदा कर्मचारी और outsource कर्मचारी पांच सूत्रीय मांगों को लेकर हड़ताल पर हैं। बता दें कि अब इन्हें नियमित कर्मचारियों का साथ मिल गया है। नियमित कर्मचारी outsource और संविदा कर्मचारियों के साथ आंदोलन करेंगे। कर्मचारियों की सूचना ने विद्युत कंपनी के अधिकारियों की चिंता बढ़ा दी है। विद्युत कंपनी के line maintenance, grid operating, clerical work, meter reading जैसे अधिकांश महत्वपूर्ण काम पूरी तरह से outsource और संविदा कर्मचारियों पर ही निर्भर होते थे। एक साथ चार सिस्टम एक्टिव, छाएंगे बादल। वर्तमान में एक साथ चार सिस्टम एक्टिव हैं, जिसके चलते मध्य प्रदेश में मौसम में बदलाव का दौर जारी है। पश्चिमी विक्षोभ और चक्रवात के कारण कभी ठंड तो कभी बारिश देखने को मिल रही है और हवाओं का रुख भी बदल गया है। एमपी मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे में एक दर्जन से ज्यादा जिलों में बारिश की संभावना जताई। बारिश और बादल छाए रहने का दौर तीन से चार दिनों तक जारी रह सकता है। हालांकि 25 जनवरी तक तापमान में गिरावट आने का अनुमान है।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।